So friends welcome Krimsnnn के न्यू एपिसोड में Captain America Brave New World से द लीडर का फ़र्स्ट लुक रिवील हुआ है, जो कि कुछ इस तरीके का है। वैसे आपको लीडर का ये लुक कैसा लगा मुझे कमेंट में बता देना। इतना ही नहीं, ऐसे भी रिपोर्ट्स आ रहे कि ब्रेव न्यू वर्ल्ड का प्लॉट अडामेंटियम और टाइमोट आइलैंड के इर्द गिर्द घूमेगा। ईमान वलेनी जो कि कमला खान का रोल प्ले करते हैं, उन्होंने ऐसा कहा है कि मार्वल स्टूडियोज ने उन्हें अश्योरेंस दी है कि वो फिर से एमसीयू में अपना रिटर्न करेंगे, लेकिन कब ये अभी तक के लिए फिक्स नहीं हुआ है। ह्यू जैकमैन ने मार्वल स्टूडियोज को ऐसा कहा है कि वो सीक्रेट वॉर्स में अपना अपीयरेंस तभी करेंगे जब उन्हें टोबी मैग्वायर और आरडीजे के साथ इंटरैक्ट करने का मौका मिलेगा। क्रिस इवांस अपना रोल रिप्राइज करेंगे as the Torch in Deadpool and Wolverine. Deadpool and Wolverine का एक और नया ट्रेलर मई मंथ में रिलीज़ होगा और इतना ही नहीं, अगैथा डार्क होल्ड डायरीज का एक trailer will release in July. Deadpool three में हमें एक मर्सिनरी वुल्वरीन का वेरिएंट देखने को मिलेगा। ये एक ह्यू जैकमैन का कैरेक्टर होगा द वुल्वरीन से, आई मीन सिमिलर टाइप का, लेकिन इस कैरेक्टर ने ग्रीन जैकेट पहना होगा। शैंगची टू की फिल्मिंग स्टार्ट होगी ईयर 2025 में एंड इतना ही नहीं, इस मूवी में हमें टाइम ट्रैवल दिखाया जाएगा और आयरन फिस्ट का भी अपीयरेंस हमें देखने को मिलेगा। वेनम थ्री के ऑफिशियल टाइटल की बात करें तो इसका official title Venom the last dance होगा। भाई मार्वल स्टूडियोज ने कैप्टन मार्वल थ्री, एंटमैन फोर को कैंसिल कर दिया है और ऐसा भी कहा जा रहा है कि इटर्नल्स टू फिलहाल के लिए होल्ड पे है, क्योंकि मार्वल कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता with not so successful franchise and for the moment वो सिर्फ सक्सेसफुल फ्रेंचाइज पे ही फोकस करेंगे। Venom the last dance Venom की लास्ट सोलो मूवी होगी, लेकिन सोनी का प्लान है कि वो इस कैरेक्टर को दूसरे प्रोजेक्ट्स में लाया जाए। एंड इतना ही नहीं, मार्वल स्टूडियोज चाहती है कि वो ऐड करे टॉम हार्डी के वेनम को in Secret Wars. Monica and Maria Rambeau Deadpool and Wolverine में नहीं होने वाले अनलेस इट्स अ पोस्ट या एंड क्रेडिट सीन्स। एंड भाई बहुत ही रिलायबल सोर्स ने ये कंफर्म किया है कि डेडपूल थ्री में हमें वुल्वरीन का एक ऐसा वेरिएंट भी देखने को मिलेगा जिसे प्ले करेंगे और कोई नहीं बल्कि हमारे फॉर्मर सुपरमैन Henry Cavill. आपका इन सब अपडेट्स के बारे में क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। ऐसी super hero updates, movies and series recommendations and reviews के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।